यह गाड़ी की खास बात मैं आपको ही बताता हूँ वीडियो शुरुआत करने से पहले सेकनेड मार्केट में अगर पॉर्ष कोई है ना पूरे इंडिया के अंदर ये वली तो यह है तो पॉर्ष काइन अगर इंडिया में कहीं पर भी प्री ओंड में खड़ी है तो वह सिर्फ अपने शुरुम पर कड़ी है दोस्तों आज हम आए हूँ है नरानेक के अंदर आटो बेस्ट इंपीरियो पे और इनके स्टॉक के एक गाड़ी ती जो हमने आपसे प्रॉमिस किया था कि हम आपको दिखाएंगे और वह गाड़ी है जी पॉर्ष की कायन बिल्कुल ही ब्रैंड न्यू कंडिशन में ये गाड़ी बिल्कुल ही न्यू है क्योंकि 2019 मॉडल है ये गाड़ी और इतनी लोड़ेड है न है गाड़ी कि ये जो पॉर्ष है ना बस सारे पैसे ही इसी के हो जाएंगे तो इस गाड़ी की पूरी डीटेल जानेंगे और जानेंगे कि ये गाड़ी कितने ही पैसों में आती है और क्या-क्या फीचर से लोड़ेड है ये गाड़ी तो अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को जया से यादा लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब भी करना ये लाल कले का बटन दबा के और उसके बाद जो नोटिफिकेशन बैल आती है दोस्तों उसके वी क्लिक कर देना ताकि जब जब मैं नई वीडियो डालू दस बजे तो उसकी नोटिफिकेशन जाए सबसे पहले आपको और अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टेग्र सब्सक्राइबर को जाता है जिसने मारे वीडियो पर बहुत अच्छा कमेंट किया तो अच्छा शाओड़ गोज तो आशीश द्रमा थैंक्यू सो मच बाइक कि आपने माइग एक तरी मारे टी वीडियो पर कमेंट किया तो अब ज्यादा बातें निकरते हैं स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को जानते कि आज यह जो पोस्ट आटोबस इंपिरियो के स्टॉ तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो करते हैं तो आटोफ जो जो चलिए शुरू करते हैं प्हुरा प्रपलप्स आसा प्रप्स्द्द्द्द्दिद्च झाल झाल अब आपका स्वागत है ओटो बेस्ट इंपीरियो पे और आध दुबारा से हमारे बहुत अच्छे भाई फ्रॉम टर्व एक्ट्रीम यूटूब चैनल आने वालकम चुमाई कंट्री माय राइट बहुत ही गर्मी होगी है पसीने आरे अंदर भी आजाते हैं सारे वाई को अ चैनल जो नए आये हैं उनको स्पेशल इस्ट्रेक्शन की सब्सक्राइब कर लो अगर गाड़ी का सपना पूरा करना है तो और जो पुराने है वो वेल्कम तूद अगी अच्छा अभी कुछ दिन पहले ही जो हम कर रहे थे जब हमने मस्टांग करी तो आपने बताया था कि पॉर्ष आने वाली है वह वो पाँच आ चुका है यह गाड़ी खास बात में आपको यह बताता हूं वीडियो श्रुआत करने से पहले शे sorting मार्केट में अगर पॉर्ष कोई है कुरे इंडिया के अंदर यह वाली तो यह है तो पॉश काइन अगर इंडिया में कहीं पर भी प्री ओंड में खड़ी है तो अगर आप टाइटल में पढ़के आई हो ना ओनली वन इन इंडिया तो वह सच बात है बिल्कुल सच है यह गारेंटी ओन पेपर रिटन ओन पेपर रिटन देदेंगे अब सबसे पहले आप इस अधिया अधिया विए सब सबोर्स अधिया उभि एंड ठीक है अगर इंजन टो थी लीडर आपने तीन अजर सेट एंचने पेट्रों आप और डी आप इच्प बहुत सारे होते हैं अगर पेट्रोल गाडी है तो कि यह जो गाडी है इसके अंदर वीश क्यांच जंग में पर जैसे आप इसकी शेप देखेंगे तो अप्लेटली एक SUV नहीं एक स्पोर्ट्स कार जैसी शेप है एरो डैमिक शेप एंड प्लस इट सब प्रॉपर अगर आप चला होगी तो चलाने में इस वरी पावफुल आप नंबस पर मत जाओ बट जब आपन चलाते हैं इसको तो बहुत डिफ्रेंट बहुत डिफ्रेंट क्लास की अब मिस्टर व्यास करीब आएंगे तो आपको एक बार दिखा पाऊँगा इसके जो रिम्स है ना वह आर्नी में बताएंगे अलॉइ तो बाई इसके लिए लगे हुए हैं यह नाम तो था काफी लेकिन उनिस मोडल होने क पर दो चलने से पहले आपको बूट दिखाता हूं फिर इसके अंदर बैठते हैं और चलते हैं वैसे इस गाड़ी को गरम कई हिल्स वगारा पर लेके जाते हैं तो क्या प्रफॉर्मस रहने वाली है इस गाड़ी है वैसे तो एस्यूवी गाड़ी है आप किसी भी तरीके से यूज कर सकते हैं एलेक्ट्रिक टेल गेट है इस कार कर वाव यह मैंने भी रिमोट से खुला है या अपने हाद भी नहीं ल बिल्कुल भाई यह देखो अब सिर्फ एक बटन का खेल है और यार जबरदस्ता है गाड़ी लेकिन अंदर से जो इसकी लोडिंग सोने वाली रहा वो दमाका करेगी अंदर चलने से पहले हम इसकी लाइट दिखाएंगे अपके वीवर्स को दिखाओ फिर वाव भाई यह यह देखो अभी आर्नी ने अमें बताया लाइट अब यह देखो यह पूरी यह देख रहे हूं यार कितनी सही लग रही है इसके बड़ कोई शेप आई भी नहीं है और अभी नेक्स्ट एक दो सालों में आने भी नहीं नहीं नाइंटीन के बाद तो जब आईगी शेप त तो क्या यह ब्लाक कलर है या ग्रे है यह समझ नहीं आ रहा मुझे भाई यह मिक्स कह सकते हूं मैजिक कलर क्या दो यह सब्सक्राइब यह पर आगे भी यह दियारेल लाइट आ रही है पूरी तो यह अभी थोड़ी रॉश्नी ज्यादा है यहाप इसलिए प्रोपर ली नह सब्सक्राइब लेकिन अगर हमारी आखों से देखो गे ना तो यह बहुत खुबसूरत लग रही है तो आप चलते हैं अंदर की गाड़ी बहुत स्पेशल है अंदर मजा आगा यार बहुत एक्साइटेट हूं मैं इस गाड़ी के लिए क्योंकि 19 मोडल पॉर्च फिर भी अपनी पहली होने वाली है और वो भी ऐसी आख और ने बताया कि पूरे इंडिया में एक ही प्रियोंड खड़ी है और आपको यह तो अपके ही चैनल पर बना ही वीडियो में तक तो हम लखी रहे गए इनके बाद में आएगी लेकिन सब्स्राइब करना लाल बटन दबाग चाबी भी देख लो नहीं है तो फिर पैक कर रखी है जरूरी भी है चला ही अंदर आईए अब आज चुके हैं जी पॉर्ष कायन के अंदर 2019 बार बार इसले मेंशन करना हूं क्योंकि गाड़ी ब्रैंड न्यू है बाई यानि अब सबसे पहले आप देखो कि यहां पर कुछ अब आजनी जल रहा गेर इसे रहा है स्टेरिंग आपके सामने है अब आजनी भाई दर आए अन करेंगे तो हमें पता लेगा कि यह रही अच्छा और मैं ओन कर रहा हूं इसको तो यह हो गई भाई ऑन यह यह देखो और यह अल्टेमिट आया पॉर्ष लिखा हुआ इसका कितनी बड़ी स्क्रीन है इसकी तो हाँ स्क्रीन बहुत बड़ी है एंड कंप्लीट कार इलेक्ट्रोनिक टी कंट्रोल्ड है अच्छा यह पूरा इतना लंबा मतलब इन्फोर्मिटिव सिस्टम है कि मैं समझा भी नी सकता पूरा मेरको भी कम से कम दो दो लिगेंगे इसको तो में इसके ही वाकी वाकी अब इसके अंदर कुछ भी ऐसा नहीं जो शायद डिजिट नहीं है हर ची डिजिटल नहीं है अदि ग्रिफियल दिखिए दिजिटल और श्रीक गर बेम पेसिकली जो सेंटर कंसू हो ता है हैं आप है इसके गॉक जाए प्रोड़ निगी है हाइट उची कर लो प्रॉपर ली ओफ रोडिंग कर सकते हो इसके अंदर वाव डियूल जोन क्लाइमिट कंट्रोल अगें यह पूरा डियूल जोन दिख रहे है यह यह ठीक है एंड कंप्लीट यहां पे पूरा इंफरमेटिव सिस्ट्रम यहां पे अपना अपना एस नीचे पूरा बेज ताकि गारी बड़ी लगे सटेरिंग पर मिश्टर वोकस करेंगे तो स्टेरिंग पर कंट्रोल के साथ मैं यह इदेख भारा हूं मैं समझ नी पार यह है क्या वै इस वर्थ मोट डालने के लिए तो यह एक्शली पॉर्श इस अल्वेज और पोर्फोर करते हैं कि उसको हम तो कि है कि हम आप डब कर। सब्सेHaegen माल्म, आप सब्सक्राइं कर सकते में तो यहीं से इसको कंड्रोल कर सकते हैं कि सब्सक्राइब दो है कि दो करे लिगा सब्सक्राइब शबर 201 के घरसकते हूं 250 के असपास बड़े प्यास इसके मेटर में कितना दिखा रहा है मेटर में वैसे 270 दिखा रहा है 250 के बाद 2.5 बजे और दिख रहे है अच्छा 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 तो बाद निगाने वाली बहात है तो कम्फटेबली याथी इवन इसके जब आप स्पेक्स भी पढ़ोगे ओन नाइं तो इसके इसके जो मीटर है इसके अंदर माफी युनीक सा रहा है मतला यह वर्चुल कॉक्पट अच्छा पूरा एं ठीक है दिन बीच में इह पर डिजिटल स्पीट इम मैनुवल स्पीट जिसको गहते है यहां पर गीर्श दिखा रहा ह ठीक है एंद यहां पर यह जीपीएस दिखा रहा है यह वर्चुल कॉक्पिट सिस्टम होते है ठीक है यह मैं कम्प्लीट यह अगर मैं रोल करता हूं यहां से तो यह देखो यह पूरा कार की डिटेल दिखा रहा है और बहुत दिफरेंट तरीके से तो गंप्लीटली in the Aquí the rules को आने उत्युल कुकुर्ख ना चाहते हूं अद्टो अन्ट मोग खिए और साइर प्रेशय का विर्ष उंग अधिर में जल जाते है थी अ्गर और प्रफश के चलाओकी आए यह अदिक पे डिफेंट लोग एँकल निकाल देगिया बिल्कुल प्रोपर अफ- believing यह क कितनी साही off-roading की बात बता रहे है, पैनरों में एक sunroof है, sunroof बहुत बढ़ी है, इसकी मतलब पूरी काफ जितनी लंबी है, मतलब पीछे तक पूरी जाती है, जबर्दर, and special है again car, sports car style है, तो यहाँ पर अगर मन बात करते हैं, तो यह एक दो है यह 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 पोर्श में होता ह यह पॉर्श में होता है, यह पॉर्श में होता है, यह पॉर्श में इसलिए होता है, प्लस ऑफ-roading में कहोता है, आप बैठे हो, आप रहे हो जादा, you can control yourself, यह नहीं ग्रिप बहुत अच्छी है, ग्रिप गुल प्रोपर है, यह पूरे हाद बात करकर दो, चलाते हो चोड अब मैं खोल रहा हूँ, गलव बॉक्स इसका, तो गलव बॉक्स खुल गया, गलव बॉक्स के अंदर दो USB चार्जिंग और दो फोन अराम से अब रख के चार्ज कर सकते हो, बहुत सही है, बहुत सही है, अब इसके अंदर memory seat, नहीं भाई, इसके अंदर memory seat नहीं है, इसमे इसमें seats electronic है यह बट memory seats नहीं है, नहीं क्योंकि इस sports car है, तो sports car में normally कभी memory seats होती है बहुत रहर ही इसी sports car होती है, इसमें memory seats हो, क्योंकि sports car is a personal car, यह सही है, 3-4 बन दे नहीं है, आप शेर नहीं करते, इस अपरसनल car, बहुत अच होता है, इसके pedal shift और इसका जो, यह यह जो finish steering एक नमबर पूरा sports steering यहां पर पॉर्श का लोगो और complete sign यह सी यूत अपर हमेशा देन यहां पर कोट सारे control यह जोग वील यहां पर यहां पर कोस्ट control lever ठीक है उसके बाद यह complete wiper okay vipers के लिए सारे system इनर यहां पर की complete control and everything is all clear यार इधर आओ एक बार ये सही में ऐसा लगता है एक बार मिस्टर व्यास आएगे ना ये चीज बहुत ही प्यारी है जिसके अंदर मतलब सेंटर कंसूल तो पॉर्श का मतलब नेक्स लेवल है अगर हम यहां पे अगर इसे क्लिक करेंगे तो तो यह मोड आगे इस का अगर अगर यह देख रहे है तो पता नी कैप्चर होगा नहीं होगा यह उपर नीचे जाती है थोड़ी सी हाइट नीचे चलियाती है क्योंकि एरो डैनेमिक और ज़्यादा होता है एंड सुस्पेंशन स्टिफर साइड पे आजबता है ताकि गाड़ी ज्यादा रोल न स्पेंशन स्टिफ हो जाता है ताकि गाड़ी रोल नहीं हो क्योंकि स्पोर्स पर तेज चला रहे है तो गाड़ी रोल नहीं होनी चाहिए जैसे जूलती है तो जूलनी चाहिए बट फिर भी इसकी जो ग्राउंड क्लेरेंस है वो अगर सबसे नीचे भी होगी तब भी काफ अराम से देगी तनी यहां जी यहां फिलता है और यहां अधलिग है तो इतनी तो देती है अब एसा तो नहीं है यह इक दोगी अवरेज है ठीक है तो जो भी लेगा वह अवरेज के लिए तो नहीं ले नहीं, as compared to like Mustang, if I'm talking, Mustang is a V8 engine, with 5000cc, okay, this is V6, so this is a 3-liter engine, okay, plus 6-liter, so the engine is also small, okay, so this is what we're talking about, so now let's sit behind it and disclose it's money, because it's also interesting, because today we're talking about it, so technically it's pre-owned, but it's a brand new car, so you can understand it, or not? 4,000 km चली होई तो क्यों? यार, 4,000 km चोड़ो, 19 model बहुत क्याते हैं, उंचे model लिखाते हैं, तो लोग यह 19 चली रहा है, और 19 model गाड़ी है, वहारे शोरूम पर पुरानी गाड़ी आपने कोभी देखी भी नहीं होगी, फिर देखो, मैंने पहले बोल रहका है, auto best imperial पे, उंच यह यहारी बात है वाई, जब लेग्रूम के तो बात अलग है, लेकिन इसके अंदर वैसे, अब sports car यह, sports sue, music system कैसे होते हैं इनके? प्रवस आपोलरो है बस मत ङत कंविल सुनने कार लास प्रोण सेसे सि अध Sra1 वाली मत लिए घ contrat कार बात नहीं अगया नहीं वाली स्वेकरो सब्सके के मे लिए आन एकoter लोगी मुष्टारोस करें भी यह लिए सीत सिर्ट कार अफ बॉरोस मत प्रद कार औरिबर्स में यह दो हिना मिचलीची में करने का नों बंड़ोकता कै निन को चिलाने का शोरी है उनके बिजयने को और रिजसे उनका को साथ भागलेडस ज़ैसे आपना पीछे बैठेटे से इसा नहीं कि उनkom ओगलेगा दोडी बिज़ फिलांनी छोरीन थीर की आगे के लिए, फ्रेंट सेट के लिए, बट हाँ, अगर आपकी फैमिली भी है, या आप फ्रेंट से साथ भी गही या रहे हो, तो इस अ मोर दन कमफरेबल कार, पीछे आप लग रूम देखी सकते हो, बिल्बल फैल के बंदा बैठता है, कोई टेंशन ही नहीं है, इसके इन टीरे, यह डिफाल्ट ही आता है गाड़ी के अंदर, पूरी गाड़ी स्टॉक है, इसके अंदर कुछ भी नहीं किया हुआ, जैसी कंपनी से आती है, बिल्कुल वैसी है, four zone AC है, I think, इसके अंदर, four zone climate control है, पीछे के दो zone अलग है, इछे बार बोल का अपना charger है, डियू यह भी लगे हुआ हैं यह लग है चिन खान वाउस को दा तो ऑख बीखि तो कंफिटी वैठेगा पैसे बीटै मनला force next level है अगर हम किसी SUV इससे compare करें जो आती है तो इससे कुन निकार मात करें तो अपना तुछ सुनर निर्थ परफॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉ अब तो अभी भी नहीं आने वाली है आने वाली है जब वीडियो बनाने आते हैं पहले एक गाड़ी का और शस्पेंज कर देते हैं कि वह भी आने वाली है अभी आपके लिए दो गाड़ी और आने वाली है एक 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 लास और एक C-Class 2019 लेलो अब जो मेरे सब्सक्राइबर कह अब जारे फीचर एक्सप्लोग करवाए बहुत मजा है इस वीडियो को बनाके तो अब मोटी-मोटी बात करें जिस चीज के लिए मिए आप आये हैं वह आजी यह गाड़ी सेल पर है बिलकुल भाई सेल पर है अब नए प्राइस काना आप भी चैक करना गूगल पर वही फिकर मिलेगी जो बता रहे हैं बाई फिकर क्या आती है नहीं की बाई यह करीब करीब आती है ये करोड़ 55 लाकी पर हम 1.5 करोड़ झाले लेते हैं चलो ठीक है अब और यह देखना अब प्री आज़िए में इसलिए हम बताते हैं आपको क्यूं फाइदा होता है अब गाड़ी लेनिया है आपको PORTS कायन है तो ठीक है वह ब्रैंड न्यू गाड़ दिलवाते हैं अब कि यह देढ़ क्रोड छो यह आप वह पेसे के तॉना जो हम बता रहे है अब बताओ जी के पैसे कितने ऑंगे में मिरसलू जो फिन गाइस नियो पानेगे करेंगे करेंगे यार करेंगे ऐसे-ऑथि-परेंगे १िये-रह अपंचीजीन लेगा फो पहले सब तो हमने 30 लाग रुपे गटाए है और वो भी हमें ज्यादा ही लग रहे है क्योंकि यह 90 लाग रुपे जो गटा रहे हूं यह मैं नहीं कभी प्राइस पांच लाग रुपे कम बता रहा हूं चलो ठीक है यह 25 लाग रुपे करोड रहे हैं क्या आपको गिफ्ट करवा हूं अचा यह सही है यह अंदादा ब्लू ठीक दिना आप क्या हम दो गाड़ी ले पाएंगे तो भई वैसे गाड़ी चलो आज आज गाड़ी पर बात नि करते हैं आए आज आए मा बाईकर अब यह यह पते क्या के देंगे यह मुसा उसा की बात होगी पक्की बात है तो यह दोड़ा ऊपर चले गए तो एक विए यह एक फेवरेट बाईक है मुझे पता कूंसी है वह है केटीम ड्यूक 390 कितने की आती वह बाई वह वह आती है 2,90,000 पर गी मतलब 3,00,000 पर तो इसके साथ एक 17 गाड़ी बहुत सही है बहुत सही है एक करोड 17,00,000 की डील है अब आप कंपेर करना फिर भी आरनी बाई अगर यह गाड़ी कोई खरीदा तो पैसे तो बहुत हो रहे हैं बहुत करीब 33,00,000 कम हो गए प्रैक्टिकली 4-5 महीने परानी गाड़ी है तो और 33,00,000 कम नही गाडी तो पूरी आजएगी और बहुत बढ़िया वाली तो बहुत बढ़िया वाली बहुत अच्छी गाड़ी आजएगी अटोबेस इंपिरियो जाना ही इस बारे में जाता है ब्राइन न्यू गाडियों में डील करते हैं वेल मिंटेंड लेस ड्रिवन और जो गाड़ी होती है आप देखोगे ना मैंने पर पहले बताया गाड़ी देखे आप बता भी निए सकते कि यह प्रीयों गाड़ी को शोरुम है यह बिल्कुल ब्रैंड न्यू गाड़ी को शोरुम है यहां का इट्मोसफेर और यहां की गा कर दो तीन लाग रुपए के घाड़ी कम से कम पाच-सात लाग रुपर फ्रत होती है यही तो आटो बैस्ट इंपिरो की खास बात है तो सारी इंफ्रमेशन आटो बैस्ट की दिया है डिस्क्रिप्शन के अंदर डिस्क्रिप्शन में दिये हूए नंबर पे कॉल करके आप अपनी गाड़ी की इंकुवारी पूछ सकते हैं और अगर आपको इस गाड़ी की डील क्राक करनी है तो फटा-फट नमबर डायल करें जो आदी बटाएंगे 8885-88886 मतलब 8885-88886 पर आप कॉल करके पता कर सकते हैं हमारी एक वेबसाइट भी है वेबसाइट www.autobaz.co.in इस पर आप पूरा स्टॉक चेक कर सकते हैं हर गाड़ी का प्राइस, पूरी डिटेल एवरिधिंग इस देर आप सब को चेक कर सकते हैं फोन करके पता कर सकते हैं अगर आपकी कोई परसनली कोई आपको गाड़ी पसंद हो या कोई पर्टिक्लर गाड़ी लेना चाहते हूं तो भी हमें कॉल करके हमारे से पूर सकते हैं पर हम बहुत पुरानी गाड़ी यह नहीं रखते मतलब करीब करीब हमारे पास लास्ट रकर होती है करीब करीब जो एक करोड रुपे तक का बज़ट है इसके बीच में हमारी काफी सारी रेंज की होती है एक करोड से उपर की गाड़ी थोड़ी सी कम होती है इंडिया के किसी भी कोने से देख रहे हो चाहते हो एक अच्छी साफ सुतरी और ब्रैंड न्यू गाड़ी लेना की शौक रखते है और वो भी लग्जरी प्रीमियम आटो बेस्ट इंपिरियो इस दे प्लेस जहां आपको आना है और गाड़ी लेकर जाना है क्योंकि जबरदसरी डील होती है और अगर आपको इस गाड़ी चला भी रहे हैं लग्जरी तो वो दे के आप यहां से गाड़ी ले भी सकते है एक्सचेंज फैसिलिटी अविलेबल है और डिलिवरी पूरे इंडिया में हमारी अवेलेबल है करवाद होगे हाँ हम तो नहीं जाएंगे ना माँ नहीं डिलिवरी चार्जेज लगते हैं अच्छा वो तो कस्टमर को बेर करने पड़ेंगे बड़ पान इंडिया भेज देंगे नॉमिनल चार्जेज है को यह असा नहीं है नहीं चलो यह तो बहुत अच्छी डिल लेग करवाद करें